हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार दरोगा नई भर्ती के इंतजार लाखों अभ्यर्थी कर रहे हैं। दिन प्रतिदिन BPSSC की वेबसाइट भी अवलोकन करते रहते हैं, क्योंकि BPSSC आयोग से लाखों अभ्यर्थियों का उम्मीद जुड़ा हुआ है नई भर्ती से रिलेटेड। तो कितने पदों पर नई भर्ती आने वाला है, कौन-कौन उसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और कितना समय मिलेगा पीटी की तैयारी के लिए, ये सभी बातें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, वो भी ऑथेंटिक रूप से। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं, इससे आपको पता चलेगा कि आपके पास कितना समय बचा हुआ है तैयारी करने के लिए। ठीक, आप सभी को पता है कि दिन प्रतिदिन कंपटीशन बढ़ते जा रहा है और कंपटीशन बढ़ते जा रहा है, उसके साथ साथ कटअप भी बढ़ते जा रहा है। तो आपकी तैयारी भी बेहतर होनी चाहिए। आप कहीं से भी तैयारी कीजिए, बेहतर कीजिए और अपना रिजल्ट दीजिए। ठीक, अब यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूँ, BPSSC आयोग जो है इसको बीएसएससी के आपको देखिएगा एक पैरेलल में बनाया गया, क्योंकि बीएसएससी जो भी भर्ती आपको आता है उसमें काफ़ी देर लगा देता था, आप सभी को पता होना चाहिए। पहले बी बी एस एस सी ही दरोगा का भर्ती लेता था, उसके बाद देखिएगा BPSSC 2017 से भर्ती स्टार्ट करता है, जो कि दरोगा का 1717 पदों पर भर्ती आता है सबसे पहला, जिसमें लाखों अभ्यर्थी फॉर्म अप्लाई करते हैं और बहुत कम दिनों, यानी कि कम दिनों, इसका कहने का मतलब कि दो साल लगा ही देता है, क्योंकि ये केस आपको जो है कुछ बात रिलेटेड थे आपको, वो कोर्ट में जाते हैं केस पटना हाई कोर्ट में, वहाँ से दो बात अच्छा निकल कर आता है, जो कि BPSSC माना भी। पहला नंबर की आपका नंबर जारी करता है कि आ, आपका कितना स्कोर है और फिर आप किस कारण से रिजल्ट नहीं हुआ है वो भी बता देता है। ठीक, तो ये एक अच्छा था। फिर एक आपको जो फिर उसके बाद जो परिवर्तन हुआ था कि आपको दौड़ में तीस सेकंड ज़्यादा दिया गया। ठीक, उसके बाद देखिएगा कि एक्साइज कांस्टेबल, एक्साइज दरोगा के लिए, माफ़ कीजिएगा, एक्साइज दरोगा के लिए आप कह सकते हैं एक्साइज एसआई के लिए यहाँ पर 126 पदों पर भर्ती आता है, जिसमें लाखों अभ्यर्थी फॉर्म अप्लाई करते हैं। इसकी इसमें भी कंपटीशन टफ था और ये भी प्रक्रिया पूरा हो चुका है। फिर 2019 वाला में आप सभी लोग जानते हैं बहुत से अभ्यर्थी सिलेक्टेड हुए, एसआई और सार्जेंट दोनों एक साथ आता है। फिर आप देखिएगा 2446 में ये चौबीस सौ जो छियालीस है इस पद को भर लिया जाता है। ठीक, दो साल इसमें भी समय लगता है, लगभग दो साल से ज़्यादा ही आप कह सकते हैं। फिर आपको 2019 में एक ईएसआई का आता है, इन्फोर्समेंट sub-inspector आप बोल सकते हैं उसे, 212 पोस्ट पर यह भर्ती आता है और अभी इसका इंटरव्यू शुरू होने वाला है, यानी कि कल से पैनल बैठ जाएगा, इंटरव्यू शुरू हो जाएगा। ठीक, फिर आप देखिएगा कि नोटिफिकेशन संख्या जीरो तीन दो हज़ार बीस के अंतर्गत जो अभी आप देखिएगा मेडिकल प्रोसेस पूरा हो चुका है लगभग, आप देखिएगा बहुत से क्षेत्रों में, और ये आप देख सकते हैं कि दरोगा भी घर घर पहुंचकर जो आपको आचरण होता है वो भी चेक कर चुके हैं लगभग, आप देखिएगा सभी क्षेत्रों में। तो एसआई और सार्जेंट का पोस्ट आता है, क्योंकि एसआई सार्जेंट अब यहाँ से इसलिए जुड़ता है कि ये आपको, माफ़ कीजिएगा, सार्जेंट उससे बोलता, सार्जेंट तो आप जाते होंगे ना, प्रवर्तन दरोगा आपको इसे भी दरोगा के ही समकक्ष माना जाता है। तो सार्जेंट का पोस्ट भी आता है और इस बार भी जो भर्ती आ रहा है उसमें भी सार्जेंट का पोस्ट आ रहा है। अब ये मत बोलिएगा कि सार्जेंट का पोस्ट नहीं खाली है। मैं पिछले छः सात महीना पहले ही आपको बता दिया था, जो कमेटी का रिपोर्ट आया था कि सार्जेंट का पोस्ट बड़े स्तर पर खाली है और जब भी नई भर्ती आएगा उसमें सार्जेंट का पोस्ट आएगा, ये बात ध्यान में रखिएगा। ये जो आपको कुछ नोटिस जो है बीच में आपको आया था, आ, मुझे समय नहीं मिल पाया था इसका आपको बताने के लिए, विश्लेषण करने के लिए। ये आपको इकतीस सात दो हज़ार बाईस तक आप देखिएगा कि जो रिक्तियाँ थी, रिक्तियाँ के ऊपर हम बात कर लेते हैं, ये ऑफिशियल, इसे आपको फेक नहीं मानना चाहिए, क्योंकि मैं एक और आपको आज, आज से छः महीने सात महीने पहले जो डीजीपी का आपको कमेटी बैठे था वो रिपोर्ट निकल कर आया था, वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। ठीक, यहाँ पर आप देखिएगा कि पुलिस अवर निरीक्षक यहाँ पर देख सकते हैं, उसके लिए सीटों की संख्या अच्छा खासा खाली है। नीचे की तरफ आप देखिएगा कि पुलिस अवर निरीक्षक में इसकी दरोगा स्तर का आपको पोस्ट देख सकते हैं, परिचारी देख सकते हैं, यानी कि सार्जेंट और दरोगा का पोस्ट देखिएगा कि लगभग 8,716 खाली है यहाँ पर दरोगा का, और 230 यहाँ पर दे रहा है सार्जेंट का पोस्ट खाली है, जो डेट दिया है उस डेट तक, ठीक। अब यहाँ पर ये जो है ये इसे तत्काल आपको भरना है। तत्काल भरने में उतना ही भरा जा सकता है जितना ट्रेनिंग देने की क्षमता है। अब सभी लोग जानते हैं कि राजगीर में जो है दिन प्रतिदिन ट्रेनिंग देने की क्षमता विकसित किया जा रहा है और आपको जल्दी से ट्रेनिंग भी खत्म किया जा रहा है। मैं आपको बता दूं, जो कोई नहीं आपको अभी तक बता रहा है, राजगीर में जो लड़के ट्रेनिंग कर रहे हैं उनसे पूछिए उनका क्या हाल हो रहा है। इतना फास्ट वहाँ पर स्टडी कराया जाए, यानी कि जो आपको एग्जाम होता है वहाँ पर भी तो एग्जाम होता है, इतना जल्दी से तैयारी कराया जा रहा है कि जो छः महीना में Syllabus खत्म होने वाला है उसे दो से तीन महीना में कोशिश किया जा रहा है खत्म करने के लिए। तो ये क्यों किया जा रहा है, तो आप साफ साफ जान सकते हैं कि बड़े स्तर पर भर्ती कंप्लीट करना है, क्योंकि ये तो सरकार का निर्देश भी है, हाईकोर्ट से भी, हाईकोर्ट को निर्देश है, सुप्रीम कोर्ट से भी, कि बिहार का पुलिसिंग में देखिएगा एकदम दयनीय स्थान है, इसके निचले पायदान पर आता है। भले कोई थाना टॉप कर जाता है, भले कोई राज्य कम संसाधन में भी टॉप कर जाता है, जो कि बिहार को इनाम भी मिला है बहुत से जिला के बिहार के, वो मैं आपको कभी अलग से वीडियो बनाऊंगा क्यों मिला है, क्योंकि कम संसाधन में ही अच्छा उपयोग कर कर वो अब बेहतर कार्य किए हैं। इसमें कोई ये सराहनीय बात है, बहुत से थाना को और बहुत से जिले में ऐसा आपको देखा जाता है, ठीक, कि अच्छा काम किया जाता है। लेकिन ये पोस्ट के मामले में अभी भी खाली है। तो दिमाग से ये संशय हटा लीजिए कि अभी भी ये, ये मत सोचिएगा कि यहीं सिर्फ भर्ती आएगा, इसके बाद भी भर्ती आपको तीन बार आते रहेंगे, ठीक, क्योंकि बैलेंस करना है। अब नीचे की तरफ ये सब पर हम ज़्यादा समय आपको नहीं व्यतीत करते हुए बताएंगे, पूरा जो ऑथेंटिक है उसे मैं आपको बताने के शुरू करता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि जो मैंने नोटिस दिखाया था आपको, और ये जो आपको कमेटी का रिपोर्ट है वही दिखाया था, और उसी के आगे जाकर अभी जो पिछला मैंने नोटिस दिखाया वो जारी किया गया था, ठीक। तो ये जो राष्ट्रीय औसत पर लाने के लिए बिहार में कितना पुलिसकर्मियों की जरूरत पड़ेगी वो दिखाया गया है। लेकिन आप सभी को पता है कि बिहार में कितना तीव्र गति से बहाली हो रहा है और कितना अच्छे तरीका से काम हो रहा है, ये आपसे छिपा हुआ नहीं है। जहां एक आयोग को छः महीने में कोई भी आठ महीने में भर्ती प्रक्रिया पूरी करनी चाहिए, वो सीधे दो साल लगाता है और जानबूझकर लगाता है, ये आप लोगों से छिपा हुआ नहीं है, ठीक। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दरोगा का इसमें भी अच्छा खासा पोस्ट खाली था, ये साफ साफ मैंने आपको जानकारी दिया था कि पुलिस अवर निरीक्षक और इसे समक्ष जो समकक्ष है, जैसे पुलिस अवर निरीक्षक के आप देख सकते हैं बीस हजार सत्तर, ये किसके लिए, मैं आपको बता रहा हूं, फिर से मैं बता रहा हूं, ये किसके लिए, तो ये जो आपको राष्ट्रीय औसत है जो एक लाख पर एक सौ साठ के करीब अब पहुंच चुका है, वो हम लोग को समानांतर लाने के लिए बिहार में पुलिसिंग की, तो उसमें दरोगा की कितना कमी पड़ेगा वो यहाँ पर दिया हुआ है कि बीस हजार सत्तर की कमी आपको जरूरत पड़ेगी, ठीक। फिर परिचारी का कितना, तो छह सौ, और यही आप जो दिए इसमें से आपको अभी जो प्रस्तावित है, जो अभी डेट तक ये आप यहाँ पर दिया हुआ है कि कितना खाली पोस्ट है, ये ऊपर वाला नोटिस आप देखिएगा, तो इसमें अभी जो इकतीस सात दो हज़ार बाईस तक खाली पोस्ट की संख्या दिया हुआ है, इसमें यह बताया गया है कि ये सब भर्ती आपको करना पड़ेगा, ठीक। और नेशनल स्तर पर जाने के लिए तो ये जो जितना मैं दिखा रहा हूँ उतना करना पड़ेगा, ठीक। इसमें मैं आपको समय नहीं गवाऊंगा, ये मैं बता देता हूँ कि ऑथेंटिक है। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि दिया भी गया है, यहाँ पर देख सकते हैं कि इस समिति द्वारा क्षेत्र स्तरीय पदाधिकारियों की आवश्यकता की गणना की गई है। क्षेत्राधिकारी पदाधिकारी का भी गणना किया गया था, उसका भी डाटा आपको है, आ, मैं कभी समय मिलेगा तो आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक। अब यहाँ पर भी ये दिया हुआ है कि प्रस्तावित पदों को कार्यालय शीर्षवार में इसकी कितने कहाँ पर जरूरत है। जिला पुलिस में आप देखिएगा कि दरोगा का कितना जरूरत है। पुलिस अवर निरीक्षक यहाँ पर देख सकते हैं सत्रह हज़ार नौ सौ को नौ सौ की जरूरत है, ठीक। ये आपको किसका, पुलिस अवर निरीक्षक का। परिचारी का भी इसमें दिया हुआ है, तो इसमें आपको ध्यान से पूर्वक देखिएगा तो सभी जानकारी दिया हुआ है। जैसे कि आप पूछ सकते हैं कि क्षेत्रीय कार्यालय में कितना दरोगा की जरूरत है, तो तीन सौ बीस है। प्रशिक्षण केंद्र जहां जहां प्रशिक्षण होता है यहाँ पर चार सौ है। पुलिस मुख्यालय में आपको देखिएगा आपको सैंतीस सौ चालीस है। ये पुलिस अवर निरीक्षक यानी कि दरोगा की पोस्ट की बात हो रहा है, ठीक। तो ये ऐसा नहीं है कि पोस्ट नहीं खाली है और भर्ती नहीं आएगा। BPSSC आयोग इसलिए ही इस मंशा से बनाया गया कि बड़े स्तर पर दरोगा की भर्ती करना है और आपको अच्छे से ईमानदारी से करना है, तो उसके लिए ये आपको BPSSC से काम हटाकर बीएसएससी को सौंप दिया गया। अब आपके सामने जो मैं बता रहा हूँ, जो मुझे आज जानकारी मिला है, और आप बोल सकते हैं जानकारी ऑथेंटिक है। आप समझ लीजिए कि जो अभी दरोगा का फाइनल हुआ है, जो अभी बाईस सौ तेरह के लिए, जो कि उन्नीस सौ अंठानवे दरोगा थे और दो सौ पंद्रह परिचारी यानी सार्जेंट का पोस्ट था, अभी इन लोगों का प्रक्रिया पूरा हो चुका है। ट्रेनिंग वहां पर फास्ट चल रहा है, जल्द ही वहां पर भी वो खाली किया जाएगा, देन इनको आपको ट्रेनिंग पर भेजा जाएगा, ठीक। तो सारा डिपेंड कर रहा है कि इनको कब ज्वाइनिंग कराया जा रहा है, किनको मैं ज्वाइनिंग करा रहा हूँ बाईस सौ तेरह वालों को, ठीक। लेकिन इनके ज्वाइनिंग करने से पहले भी आ सकता है भर्ती, पहले भी नोटिफिकेशन आ सकता है इस महीने के लास्ट तक, यानी कि सितंबर लास्ट तक या अक्टूबर मिड तक। फिर से मैं बता दूं जो मुझे जानकारी मिला है, या तो सितंबर लास्ट में आपको जारी हो सकता है नोटिफिकेशन, या अक्टूबर मिड में आपको नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। कितने पदों पर, तेईस सौ प्लस पदों पर, करीब तेईस सौ प्लस पद होंगे इसमें। सार्जेंट का भी पोस्ट होगा और दरोगा का भी बड़े स्तर पर पोस्ट होगा। अब कहिएगा कि इससे पहले तो इतना बड़े स्तर पर नहीं भर्ती होता था, नहीं होता था, लेकिन दिन प्रतिदिन ट्रेनिंग देने की क्षमता बढ़ाया जा रहा है बिहार में, ये भी आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक। तो आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है। मैं तो बोलूँगा कि आप कोई भी बुक पढ़ते हैं ज़्यादा से ज़्यादा उसे पढ़िए, रिवीजन करने लगे, क्योंकि कंपटीशन और भी टफ होने वाला है। क्या बुक पढ़ना चाहिए उससे मैं अलग अलग से वीडियो आपको जारी करूँगा कि उसमें आपको क्या क्या बुक आपको पढ़ना चाहिए जो कि आप दरोगा निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा, इसमें वही फॉर्म भरते हैं जिनका ग्रेजुएशन होता है, और आपको जो उम्र है वो तो अठारह अठारह मिनिमम है भी किया है कि अठारह आपको होना ही चाहिए। अब यहाँ पर यह है कि आपको ग्रेजुएशन कोई भी स्ट्रीम से होना चाहिए, ठीक। और फिर इसमें दो पेपर होते हैं, मीन्स की एक पीटी होता है जो कि आपको उस पर कट ऑफ अच्छा खासा अब जा रहा है, पेपर का लेवल भी बढ़ रहा है, आप सभी लोग जानते हैं, ठीक। तो उसका बेहतर तैयारी होना चाहिए। सौ क्वेश्चन पूछा जाता है, दो घंटे का समय दिया जाता है, निगेटिव आपको है ना के बराबर, यानी कि दस क्वेश्चन गलत कीजिएगा तो एक सही वाला क्वेश्चन खत्म होगा, यानी कि जीरो पॉइंट टू अंक आपको निगेटिव है, ठीक। तो कोई चिंता नहीं, आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कर सकते हैं। फिर इसमें आपको पास होते हैं, बीस गुना रिजल्ट दिया जाता है सीट का, देन उनको बुलाया जाता है मेन्स के लिए। तो मेन्स आपको जो होता है दो पेपर होते हैं, एक सामान्य हिंदी का पेपर सबसे पहले आपको हो जाएगा, उसमें पासिंग होता है, थर्टी परसेंट लाना होता है। मेरा लेक्चर देख लीजिएगा, आपको पैंसठ आराम से सत्तर ला दीजिएगा, ठीक। जो आपको हिंदी का लेक्चर है वहीं लड़के सब देख कर जाते हैं। सेकेंड पेपर जो होता है मेरिट वाला होता है, यही मेरिट डिसाइड करता है। और जिस तरीके से कंपटीशन बढ़ रहा है आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ठीक। इसमें भी सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सौ क्वेश्चन में आपको दो सौ मार्क्स का होता है, यानी कि दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पर दो नंबर आपको मिलते हैं।
दो घंटे का समय होता है, निगेटिव वही होता है जो पीटी में होता है, ठीक। तो इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन करना है, अगर सेफ रहना है तो कभी भी 80 के करीब आपको क्वेश्चन करने की सोचना है। कोई भी कैटेगरी में हो, 80 के करीब अगर आप कर देते हैं सही सही तो आप एकदम सेफ है, क्योंकि फिजिकल भी होता है, फिजिकल क्वालिफाई होता है, और फिर आपको मेरिट वाला जितना नंबर देखा जाता है उसी के अकॉर्डिंग आपको सार्जेंट या दरोगा पोस्ट दे दिया जाता है। तो अभी से मैं बोलूँगा कि अपनी तैयारी में लग जाइए, कहीं से भी तैयारी कर रहे हैं आपको बेस्ट ऑफ लक है। शुरुआत कीजिए लूसेंट क्राउन से ही। कोई भी आपको बोलता है कि लूसेंट क्राउन में कुछ नहीं रखा है, सब चीज़ लूसेंट क्राउन में ही रखा हुआ है। अगर वो दो बुक पर अगर आपने पकड़ बना लिया, देन एडवांस लेवल में घुसिए और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जितना हो सके सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। कौन सा प्रीवियस ईयर? पीपीपीसीएस का प्रीवियस ईयर और जो दरोगा एग्जाम हो चुका है उसका प्रीवियस ईयर। देखिएगा एक ना दिन आपको लाभ जरूर होगा। ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सीरीज लगाइए, ठीक। मुझे यही जानकारी देना था कि आपको ज़्यादा दिन इंतजार नहीं करने की जरूरत पड़ेगा। अब आपके पास ये लास्ट सितंबर या आपको मिड अक्टूबर, फिर से मैं बताऊं लास्ट सितंबर या मिड अक्टूबर, इसी आपको समय में आपका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। और मुझे जहां तक जानकारी मिला है उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूं, ठीक। ऑथेंटिक जानकारी है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।